Good morning students. Exercise 12.2 lecture 4 question number 6, जो एग्जाम की दृष्टि से भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। A chord of a circle of radius 15 centimetre subtends an angle of 60 degree at the centre. Find the areas of the corresponding minor and major segments of the circle. Minor होता है लघु और मेजर होता है दीर्घ। सेगमेंट्स होते हैं वृत्तखंड। आपको जो है पाई की वैल्यू 3.14 लेनी है और रूट थ्री की वैल्यू 1.73 लेनी है। तो इसमें हम सर्कल बनाएंगे एक, जिसकी रेडियस जो है वो 15 सेंटीमीटर है। ये सर्कल हो गया, रेडियस 15 सेंटीमीटर है। ए बी इसकी कॉर्ड है जीवा, जो सेंटर पर 60 डिग्री का एंगल बना रही है। हमें क्या करना है, हमें एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट और एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट निकालना है। तो किस तरह से निकालेंगे, पहले area of sector O A X B इसका एरिया निकालेंगे। इसमें से area of triangle O A B को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनर सेगमेंट का आ जाएगा। और फिर सर्कल के एरिया में से और माइनर का सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो वो अपने पास मेजर सेगमेंट का आ जाएगा। तो radius equal to 15 centimetre, angle equal to 60 degree, area of sector O A X B. अब एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, pi r square theta upon 360। यहाँ पाई की, आर की और थीटा की वैल्यू पुट करेंगे और इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, 117.75 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये area of sector O A X B ये आ गया। अब हमें area of triangle O A B निकालना है। अब ओ ए बी ये कैसी ट्रायंगल होगी, इक्विलेटरल ट्रायंगल होगी। भाई सेंटर का एंगल यदि 60 डिग्री का है तो उसके अंदर जो ट्रायंगल बनेगी कॉर्ड द्वारा वो कैसी होगी, इक्विलेटरल ट्रायंगल होगी, समबाहु त्रिभुज होगी। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, root three upon four side square.
तो root three upon four into fifteen into fifteen, root three की वैल्यू पुट करेंगे one point seven three into fifteen into fifteen upon four, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो three hundred eighty nine point two five upon four. अब three hundred eighty nine point two five को फोर से डिवाइड करेंगे तो ये ninety seven point three one two five centimetre square आ जाएगा। तो ये एरिया ऑफ ट्रायंगल आ गया, ये एरिया ऑफ सेक्टर है। अब एरिया ऑफ सेक्टर में से एरिया ऑफ ट्रायंगल को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास किसका आ जाएगा, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट का आ जाएगा। तो 117.75 में से 97.3125 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 20.4375 सेंटीमीटर स्क्वायर ये माइनर सेगमेंट का एरिया आ गया। माइनर का मतलब ये शेडेड रीजन वाले का आ गया। अब हमें किसका निकालना है, इस शेडेड रीजन को छोड़ करके बाकी जो सर्कल का भाग बचा उसका एरिया निकालना है, और वो कैसा होगा, मेजर सेगमेंट होगा। तो इसका कैसे निकालेंगे, पहले सर्कल का एरिया निकालना पड़ेगा आपको। तो एरिया ऑफ सर्कल फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो पाई आर स्क्वायर, यहाँ पाई की और आर की वैल्यू पुट करेंगे तो 3.14 इंटू फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो seven hundred six point five zero centimetre square, ये एरिया ऑफ सर्कल आ गया। अब इसमें से किसका सब्ट्रैक्ट करेंगे, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, ये सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मेजर सेगमेंट का आ जाएगा। तो area of the major segment equal to area of circle minus area of minor segment. तो ये seven hundred six point five zero minus twenty point four three seven five, इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा आपके पास, six hundred eighty six point zero six two five centimetre square. ये एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट आ गया। तो भाई वीडियो को लाइक और शेयर करें, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.